और जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आप सभी का आज की महागाथा मैराथन सीरीज में, जहां हम लोग शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा के लिए एक महत्वपूर्ण सीरीज लेकर आ रहे हैं, जहां पे दो प्रश्न आपके दो नंबर पक्के हैं और उस सीरीज का नाम है विविध के महत्वपूर्ण तथ्य में पुस्तक और रचना, जहां से आपके परीक्षा में प्रश्न आना तय है। अगर आप लगातार E-Learning With Durgesh पर पढ़ रहे होंगे, यह लेक्चर आपको पूरी तरह से फ्री मिल रहा है और निःशुल्क क्लास है, ताकि आप सभी पढ़कर एक बेहतर उज्जवल भविष्य की तरफ आगे बढ़कर और आप भी सरकारी नौकरी करें। इस क्लास का उद्देश्य जो है आपको केवल सरकारी नौकरी दिलाना है, और अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाह रहे हैं, यह वीडियो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। चलिए ध्यान दीजिएगा, एक प्रश्न आपके सामने है, द फ्यूचर ऑफ इंडिया नामक पुस्तक का लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा, जवाब दीजिएगा। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। सभी साथी, द फ्यूचर ऑफ इंडिया नामक पुस्तक का लेखक कौन है? जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके दिए गए प्रश्न का जवाब जरूर देंगे और प्रयास करिएगा इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करने के लिए, सभी साथी मित्रों तक पहुंचाने के लिए। ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। तो बताइए फटाफट कमेंट करके क्या होगा। द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए, द फ्यूचर ऑफ इंडिया ये एक अर्थशास्त्र का है। ये क्या है? एक अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्री द्वारा लिखा गया है और इस पुस्तक का लेखक, जी हाँ, बिमल जालान है। बिमल जालान इसका राइट आंसर होगा, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। ये प्रमुख अर्थशास्त्री थे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पुराने गवर्नर रह चुके हैं Bimal Jalan. The future of India, इन्होंने क्या, ये क्या थे? भारत के गवर्नर, गवर्नर रह चुके हैं। किसके? आरबीआई के गवर्नर। ये आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, ये बात आप लोग याद रखिएगा। जी हाँ, आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं Bimal Jalan. The future of India इनकी प्रमुख कीर्ति है। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। जी हाँ, प्रतिदिन साढ़े नौ बजे लेने विद दुर्गेश पर निःशुल्क क्लास देश हित में राष्ट्र हित में आपके लिए विविध की महाभारत सीरीज है, जो शिक्षक भर्ती परीक्षा की रीढ़ की हड्डी है। पचास नंबर की सीरीज में आज दो नंबर आपके पक्के करने के लिए हम आपके बीच लाइव हैं। व्हाट वेंट रॉन्ग पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा। What what went wrong and why एक प्रमुख पुस्तक है जो परीक्षा में पूछा जाता है। What went wrong wrong and why. सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। सभी साथी फटाफट कमेंट करें, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए यहाँ परीक्षा में पूछा जाता है। मैं जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं, जो लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, सभी सभी साथी फटाफट कमेंट करें और वीडियो को फटाफट कमेंट करके बताएं। देखिए, यह हम भारत की सबसे पहली, भारत की पहली महिला आईपीएस, भारत की पहली महिला आईपीएस किरण बेदी की एक प्रमुख रचना है what went wrong and why. पुस्तक की रचना कौन है? किरण बेदी हैं। ये भारत की पहली महिला आईपीएस हैं। जी हाँ, एकदम रटा रटा प्रश्न है। विविध में आपके लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न बैंक की सीरीज है। अगर आपको सिलेक्शन लेना, अगर आपको नौकरी लेना है तो ऐसे प्रश्न को पढ़ना होगा, स्क्रीनशॉट अपने पास रखना होगा। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। जो साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट वीडियो को शेयर करें सभी साथी मित्रों तक। अगला प्रश्न आपके डिस्प्ले पर है, शायद आपको दिख रहा होगा। पुस्तक द जिगबैक वे किसने लिखी है? फटाफट कमेंट करिए। देखिए आप लोग के समय काफी कम है, मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक करने के बाद सभी साथियों को शेयर करिएगा। अगर आप चाहते हैं वीडियो काफी लंबा चले या क्लास काफी लंबी चले, आपको इतनी मदद जरूर करनी पड़ेगी। द पुस्तक द जिगजैग वे किसने लिखी है? तो जो साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करें, जो भी लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। द जिगजैग वे किसने लिखा है? द जिग जैग वे, इस पुस्तक के लेखक कौन है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी गलत या सही इस प्रश्न का जवाब देना सीखिए, क्योंकि परीक्षा हॉल में होंगे तो आप कौन सा विकल्प चयन करते हैं ये समझिए, परीक्षा हॉल में हैं आप। जी हाँ, अनीता देसाई जी राइट आंसर। अनीता देसाई इस प्रश्न का सही जवाब होगा। जिन साथियों ने इस प्रश्न का उत्तर अनीता देसाई दिया है उन सभी के प्रश्न के जवाब सही है। अनीता देसाई जी राइट आंसर। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। जी हाँ, आप लोगों ने एकदम सही बताया, अनीता देसाई इसका सही जवाब है। ओ गॉड, थोड़ी सी दिक्कत हो गई है। आ, मैं माफ़ी चाहता हूँ कि आ, शायद आ, प्रश्न यहाँ पे ख़त्म हो गया, प्रश्न पूरी तरह से स्कैन नहीं था, तो आ, मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये क्लास बीच में आपकी रुक जा रही है और आपकी संख्या भी बढ़ रही थी, लेकिन यहाँ पे प्रश्न आ, सीरीज ख़त्म हो चुका है और हमने ध्यान नहीं दिया है। तो चाहे तो मैं रिवीजन करा दूं क्योंकि ये आपके लिए महत्वपूर्ण जो थी क्लास ख़त्म हो चुकी है, मैंने ध्यान नहीं दिया और आज मैं थोड़ा सा व्यस्त था। आ, जैसे मैं रिवीजन करा दे रहा हूँ यहाँ पर। मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक कौन है, फटाफट कमेंट करके बता दीजिए जरा, मैं थोड़ा तेजी से बता दूं, पुराना कल का ही रिवीजन करा देता हूं मैं। मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक कौन है, फटाफट कमेंट करके बताइए। मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक कौन है, अगर आपने कल क्लास पढ़ी होगी तो बता दीजिए, मैं रिवीजन करा दे रहा हूं। मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक कौन है, तो मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक सलमान रश्दी हैं। कौन है? सलमान रश्दी हैं। ठीक है, सॉरी उसके लिए माफी चाहते हैं क्योंकि वो हमें ध्यान नहीं दिया और मैं पूरा दिन व्यस्त था त्यौहार के उपलक्ष्य में। तो सलमान रश्दी इसके सही जवाब है। एक आध दो प्रश्न हम और देख लेते हैं। जैसे ये था, सलमान रश्दी की रचना, प्रथम रचना कौन है? तो यहाँ पे कल मैंने बताया था कि जो सलमान रश्दी की प्रथम रचना है इस विकल्प में नहीं था, लेकिन जो सलमान रश्दी की प्रथम रचना है उस प्रश्न का नाम है ग्राइमस। क्या नाम है उसका? ग्राइमस है। और जो ग्राइमस रचना थी ये 1975 में आई थी। जबकि अगर उसके बाद देखें कि दूसरी रचना थी मिडनाइट चिल्ड्रन कब आई थी, ये 1981 में आई थी। उसके बाद अगर देखा जाए तो सेम 1983 में आई थी। कब आई थी? 1983 में सेम आई थी। द सेनेटाइल वर्सेस की बात करें तो सेनेटाइल वर्सेस जो है ये 1988 में आई है, ये 1988 में आई है। द मूवर्स लास्ट साई ये 1995 में आई है। अब यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि प्रथम रचना, तो प्रथम रचना विकल्प में नहीं है। जब विकल्प नहीं है तो हम इसका उत्तर क्या लगाएंगे? बी लगाएंगे।
क्योंकि हमें विकल्प के आधार पर चलना है। तो मैं रिवीजन करा दे रहा हूं क्योंकि रिवीजन भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, सिलेक्शन के लिए रिवीजन भी उतना ही जरूरी है जितना प्रश्न को पढ़ना, ठीक है। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? मिडनाइट चिल्ड्रन होगा। चाहे तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। सलमान रश्दी के पांच रचनाएं हैं जो प्राय परीक्षा में पूछे जाते हैं। ये क्लास प्रतिदिन साढ़े नौ बजे E-Learning With Durgesh पर लाइव चलती है। अगला प्रश्न आपके बीच है, द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। द फ्यूचर, हाँ, द फ्यूचर ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करें। द फ्यूचर ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? द फ्यूचर ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो बीमल जालान अभी हम लोगों ने पढ़ा था। अच्छा, ऊपर की तरफ बढ़ना हम लोग को, चलिए ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं। लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। लज्जा पुस्तक, लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं कि लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है। जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट करें। लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए लज्जा पुस्तक की बात कर रहा है कि लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है, तो जरा कमेंट करके बताइए फटाफट जो लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो को। देखिए लज्जा पुस्तक की बात कर रहा है, तस्मीना नसरीन ये बांग्लादेश की लेखिका है, काफी प्रसिद्ध हैं, तो याद रखिएगा आप लोग। आगे हम बढ़ लेते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए है, द एंट्रेंस ऑफ फ्लोरेंस किसने लिखी है? तो सभी साथी फटाफट कमेंट करके बता सकते हैं। काफी रटा रटा प्रश्न है और मैंने इसको पढ़ाया भी है, तो मैं चाहूंगा इस वीडियो को लाइव जरूर बताइएगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए इसका प्रकाशन 2008 में हुआ था, इसका प्रकाशन 2008 में हुआ था। ये भी सलमान रश्दी की एक प्रमुख रचना है। किसकी है? सलमान रश्दी की एक प्रमुख रचना है जो प्राय आपकी परीक्षा में भी आता है। ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं। अगला प्रश्न है फटाफट सीरीज में, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक बी एस नायलॉन ने लिखी है? देखिए कल हमने बताया था कि बी एस नायलॉन ने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट जरा कमेंट करके बताइएगा। सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, जिन्होंने कल की क्लास देखी थी, जिन्होंने प्रीवियस क्लास देखी थी, वो इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। जी हाँ, यहाँ पे the house for mister Biswas is right answer है। जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर बताया है बी, हाँ, a house for mister Biswas इसका सही जवाब होगा। ठीक है, आप लोग शेयर कर दें अगर आपको लग रहा है बेहतर हो, शेयर जरूर करिएगा। अगली क्लास, अगला है लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करके बताइएगा। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करें। जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं, लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। देखिए अगर लाइफ डिवाइन की बात कर रहे हैं तो अरविंद घोष हैं। कौन है? अरविंद घोष इसके राइट आंसर हैं। अरविंद घोष, इन्हें महर्षि अरविंदो के नाम से भी जानते हैं। लिख लीजिएगा, इन्हें महर्षि अरविंदो के नाम से भी जानते हैं। महर्षि अरबिंदो के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा, डी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। हम आगे देख लेते हैं, राधा कृष्णन की कौन सी पुस्तक है, जरा फटाफट कमेंट करके बताइए। कल हम लोगों ने इसको पढ़ा हुआ था। राधा कृष्णन, एस राधा कृष्णन की पुस्तक कौन सी है? मैं आपका समय ज्यादा नहीं लूंगा, तो मैं बताना चाहूंगा ये idealist view of life, Hindu view of life, ये दोनों पुस्तक किसकी है? एस राधाकृष्णन की है। जबकि अगर भगवत गीता की बात की जाए, जी हाँ, तो जो भगवत गीता है ये वेद व्यास की है। किसकी है? वेद व्यास की रचना है, काफी यूनिक है। लेकिन अगर द द भगवत गीता होता, द भगवत द भगवत गीता होता, तब ये राधा कृष्णन का होता, तब ये राधा कृष्णन का होता। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ये आपका गलत हो गया। फिर है कॉन्वेस्ट ऑफ लाइफ, तो कॉन्वेस्ट ऑफ लाइफ किसकी रचना है? यह है एडम लुकेस की है। किसकी है? एडम लुकेस, एडम लुकेस की रचना। इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? अब इसका उत्तर डी होगा। चारों विकल्प मैंने आपको बता दिया। अगर आप e-Learning with Durgesh पर जुड़े हुए हैं, निःशुल्क क्लास में अगर आप हिस्सा ले रहे हैं, तो उम्मीद करता हूं ये तथ्य आपको समझ में आ गया होगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करें कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। भगवत गीता वेद व्यास ने लिखा, लेकिन द भगवत गीता राधा कृष्णन ने लिखा है। An idealist view of life ये एस राधाकृष्णन की कृति है। हिंदू व्यू ऑफ लाइफ ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति है, भारत के पहले राज्यसभा के पदेन सभापति हैं। उनकी दो प्रमुख रचना है, तीसरी भी बना बता दिया, द भगवत गीता भी इनकी है, लेकिन भगवत गीता इनकी नहीं है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। आप वीडियो को चाहे तो अपने साथी मित्रों तक जरूर पहुंचाइएगा। मुझे बार बार कहना पड़ रहा है, आपकी संख्या इतनी कम है। लाइव डिवाइन, अच्छा लाइव डिवाइन हो चुका था। अगला है आ, प्रश्न है आपके लिए, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखा है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी है? जो साथी फटाफट कमेंट कर रहे हैं, ये क्लास हम लोगों ने पढ़ लिया था, फटाफट कमेंट करिए। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी है? जो भी साथी लाइव देख रहे हैं फटाफट बताइए, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी है? एकदम यार आसान प्रश्न है और ये रटा रटाया प्रश्न है, परीक्षा में बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है। ये होगा जवाहरलाल नेहरू जी। हाँ, Pandit Jawaharlal Nehru discovery of India के लेखक हैं। लेकिन अगर यहां पर आ जाता rediscovery of India, rediscovery of India, तब इसका उत्तर क्या होता? जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं जरा फटाफट कमेंट करें। रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया आएगा तब इसका उत्तर क्या होता? तब इसका उत्तर हो जाता मेघ नाद देसाई। तब इसका उत्तर क्या होता? ध्यान से देखिएगा दोनों प्रश्न में कितना अंतर है। अगर रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया आता तो मेघनाथ देसाई, लेकिन अगर डिस्कवरी ऑफ इंडिया आएगा तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके परीक्षा में आते हैं और हम प्राय गलतियां कर जाते हैं, लेकिन अब आपको यहाँ से सीखना होगा, भविष्य में गलती नहीं करना, अपने शिक्षक भर्ती परीक्षा में गलती नहीं करना है। दोनों प्रश्न में थोड़ा थोड़ा अंतर है, माइनर अंतर है, और मैंने दोनों माइनर अंतर को पढ़ा दिया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो को लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पे आ गया रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी है? मेघनाथ देसाई की। चाहे तो स्क्रीनशॉट कर लें, यह है मेघनाथ देसाई की है। अगला है आपका the brief history of time, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही यूनिक प्रश्न है, बहुत ही बार परीक्षा में पूछा जाता है। और the brief history of time नामक पुस्तक किस वैज्ञानिक ने लिखी है? अगर आप इस वीडियो को लाइव देख पा रहे हैं तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करें, जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी कमेंट करें, फटाफट कमेंट करिए। ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम, अरे स्टीफन हॉकिंस सही जवाब, स्टीफन हॉकिंस एकदम राइट आंसर है, ठीक है, एकदम रट्टा मार लीजिएगा। हाँ अभी बिग बैंग थियरी पढ़ाएंगे तब इनके बारे में आ, देखा जाएगा। एक प्रश्न है कि जो सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं, सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। Mundaka Upanishad, Mundaka Upanishad is right answer. Mundaka Upanishad एकदम रटा रटा प्रश्न है, हाँ एकदम रटा रटाया प्रश्न है मालिक। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, सभी लोग फटाफट कमेंट करें, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएं। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ के लेखक कौन है? जो भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके दिए गए प्रश्न का जवाब देंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। ये गांधी हैं जी, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी, ये महात्मा गांधी का पूरा नाम है, इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सी प्रश्न का राइट आंसर होगा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। इधर रट लीजिए, अगर आपको शिक्षक बनना है, सरकारी सरकारी नौकरी करना है तो भैया रट्टा मार लीजिए। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, निम्नलिखित में से अरुंधति राय किस पुस्तक के रचयिता हैं? फटाफट कमेंट करिएगा, अरुंधति राय किस पुस्तक की रचयिता हैं? सभी साथी कमेंट करके जरूर बताइए। सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी बताइए। देखिए यहां पर अगर हाफ लाइफ की बात करें तो हाफ लाइफ किसकी है? वी एस नायपाल की है। वी एस वी एस ये नायपाल की है, ठीक। Truth love and little masses ये किसकी है? ये खुशवंत की है। ये किसकी है? ये खुशवंत की पुस्तक है। अब राइजिंग सन ये माइकल क्रिस्टन की पुस्तक है, माइकल क्रिस्टन।
अब बचा क्या? The algebra on infinite justice इस प्रश्न का सही जवाब होगा। इस प्रश्न का सही जवाब है, मतलब आप लोगों ने एकदम समझ लिया अरुंधति राय किस पुस्तक के रचयिता हैं। अब आपको चारों विकल्प पता चल गया। Half a life V S Naipaul, truth love and a little message Khushwant Singh का है, खुशवंत सिंह, ठीक। राइजिंग सन माइकल क्रिस्टन का है। ये काफी प्रसिद्ध रचना है जो प्राय परीक्षा में पूछा जाता है। मैं उम्मीद करता हूं यहाँ पर आपकी गलती नहीं होगी। तो आप भैया वीडियो को अपने लाइक अभी तक नहीं किया, जितने वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोगों ने अभी तक लाइक तक नहीं किया है। ऐसा लगता है लाइक करने में पैसा कटता है क्या? चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए। अगला है आपके पास अनएकस्टम अर्थ नामक पुस्तक लेखक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए, एकदम रट्टा मार लीजिएगा। जी हाँ, अनएकस्टमन अनएकस्मड अर्थ नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? अनएकस्मडम अर्थ नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? जी हाँ, झुम्पा लहड़ी सही जवाब, झुम्पा लहड़ी इसका सही जवाब है। जी हाँ, ये 2008 में प्रकाशन हुआ था। प्रकाशित कब हुआ था? 2008 में प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न आपके सामने है, the ministry of utmost happiness पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करिए, सभी सब फटाफट एकदम फटाफट। The ministry of utmost happiness पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी जो लोग वीडियो को लाइव देखना है सभी साथी फटाफट कमेंट करें, कमेंट करके जवाब दें। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। The ministry of utmost happiness मैंने पढ़ाया हुआ है। और अरुंधति राय is right answer. ये 2007 में प्रकाशित हुई थी, 2017 में, 2017 में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू की नहीं है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। कौन सी पुस्तक पंडित जवाहरलाल नेहरू की नहीं है? मुझे, मुझे उम्मीद है जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी को इस प्रश्न का जवाब देना है, चाहे गलत हो चाहे सही हो, आप सभी को जवाब देना है। और आप सभी अभी तक ने वीडियो को लाइक नहीं किया, विद्या माइक को समय सभी लोग वीडियो को लाइक करिएगा, सभी लोग वीडियो को शेयर करिएगा, अपने फेसबुक पे शेयर करिएगा, अपने व्हाट्सएप के ग्रुप पे शेयर करिएगा, व्हाट्सएप के स्टेटस पे डालिएगा, जहां तक पॉसिबल वहां तक पहुंचाइएगा, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं, रेस के घोड़े। देखिए, discovery of India Nehru, glimpses of world history Nehru, and autobiography Nehru, लेकिन ये कौन किसकी है? महात्मा गांधी की है। ठीक, इसलिए जो गलत है वही सही होगा। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका सही जवाब होगा, क्योंकि यहाँ पे पूछा है कौन सा नहीं है। ठीक, यहाँ पूछा है कौन सा नहीं है, तो हमने बता दिया कौन सा नहीं है। चलिए हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। ठीक, क्लियर हुआ महात्मा गांधी।
चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। एन ऑटोबायोग्राफी किसकी है? जवाहरलाल नेहरू की है। अगला है आपके सामने, चलिए यहाँ पर बताया है कौन सा जोड़ा गलत है, माने तीन सही और एक गलत है। फटाफट कमेंट करके बताइए कौन सा जोड़ा गलत है, तीन सही और एक गलत है, तो फटाफट कमेंट करके बताइए कौन गलत है। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएं कौन सा जोड़ा निम्नलिखित में से गलत है, तीन सही एक गलत है। फटाफट जवाब दीजिए जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। यार देखिए गलत है सही आपको जवाब देना चाहिए, चाहे सही हो चाहे गलत हो। देखिए प्लूटो गणतंत्र इज राइट आंसर, ठीक, अरस्तु राजनीति सही, कार्ल मार्क्स दास कैपिटल, लेकिन हिंद स्वराज जो है ये महात्मा गांधी की है। किसकी? महात्मा गांधी की, पंडित नेहरू की नहीं है। और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे पूछा कौन सा गलत है, तो भैया गलत कौन सा है? सी। इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सी। हिंद स्वराज किसकी है? महात्मा गांधी की है। कार्ल मार्क्स दास के, देखिए तीन प्रश्न आपके और तैयार होंगे। पहला प्लूटो गणतंत्र, अरस्तु राजनीति, कार्ल मार्क्स दास कैपिटल, एकदम रट्टा मार लीजिएगा। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। वीडियो को अपने साथी मित्रों तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी, मेरी नहीं। मेरा काम है पढ़ा देना, वो गलती हो गई वरना आज और बड़े प्रश्न लेकर आते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, the story of Malgudi days, the story of Malgudi days. सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं कौन क्या है। The story of Malgudi days के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं, सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। The story of Malgudi days, K R Narayan की आर के नारायण, बताइए, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। The story of Malgudi days. देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपको एकदम आसानी जानना होगा, आर के नारायण। इनकी एक पुस्तक और है जो बहुत ही प्रसिद्ध है, द गाइड. क्या है? द गाइड, जो परीक्षा में पूछा जाता है। द गाइड इनकी एक महत्वपूर्ण रचना है जो आपके लिए पूछा जाता है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बीस का राइट आंसर होगा। जी हाँ दोस्तों, बीस प्रश्न का सही जवाब होगा। इन्हें साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला था द गाइड के नाते आर के नारायण को। द गाइड के नाते कौन सा पुरस्कार मिला था? साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला था। ठीक है, मैं आगे बढ़ना अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, इसलिए याद करिए आर के नारायण को तैयार कर लीजिएगा, नहीं तो गलती हो जाएगा। यहाँ पे कौन सा आर के नारायण द्वारा नहीं लिखा गया है? तीन लिखा गया, एक नहीं लिखा गया है। फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके बताइएगा। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें। सिलेक्शन वाली क्लास अगर आपको सरकारी नौकरी करनी है, आपको ऐसे प्रश्न का जवाब देना होगा, कौन सी साहित्य रचना आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें।
सभी साथी फटाफट कमेंट करें क्या होगा। देखिए साहित्य रचना आर के नारायण की नहीं है, मालगुडी डेज है, स्वामी एंड हिज फ्रेंड्स है, द गाइड है, लेकिन गार्डनर नहीं है, ये रविंद्रनाथ टैगोर की है, रविंद्रनाथ टैगोर की है। माने जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे गलत कथन पूछा है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर डी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? गार्डनर रविंद्रनाथ टैगोर की है, the guide, Swami and his friend, Malgudi days, ये सभी किसकी है? आर के नारायण की प्रसिद्ध रचना है जो प्राय परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इसको रट लीजिएगा, रट्टा मार दीजिएगा। और क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, आपको सरकारी नौकरी करना है, सरकारी शिक्षक बनना है, तो मालिक ऐसे प्रश्नों को आपको बार बार पढ़ना पड़ेगा जब तक आपको नौकरी ना मिल जाए। ऐसी क्लास प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे E-Learning With Durgesh पर लाइव चलती है। द गाइड किसने लिखी है? अब ये मत कहिएगा सर ये आपको नहीं पता, अभी हमने बताया कि द गाइड किसने लिखा है, किस भाषा में आया था। तो द गाइड किस भाषा में आया था? अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित हुआ था। किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। The guide Swami and his friend, the guide के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, हमने ऊपर बताया साहित्य अकादमी। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। आर के नारायण मैंने ऊपर बताया था, साहित्य का अकादमी आर के नारायण को मिला था द गाइड के नाते। अंग्रेजी में रचित ना है ये। ये भाषा कौन सी? इस उपन्यास की उपन्यास है। सभी लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक। ये क्या है? उपन्यास है। इसकी रचना किसमें? अंग्रेजी भाषा में थी। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। इंडिका, बताइए, एकदम हलवा वाला प्रश्न है। इंडिका रचना किसकी है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, इंडिका किसकी रचना है? बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। मेगस्थनीज, एकदम यार इससे सरल प्रश्न तो आपने देखा ही नहीं होगा। कक्षा छह के इतिहास में आपको मिल जाएगा। जी हाँ, कक्षा छह NCERT में, कक्षा छह एससीईआरटी में मिल जाएगा आपको। मेगस्थनीज इसका सही जवाब, ठीक है। चलिए एक प्रश्न है बहुत ही यूनिक है जो परीक्षा में पूछा जाता है, द साइंस ऑफ भरतनाट्यम क्या होगा? देखिए डेली क्लास के लिए सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर ले, durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh पर। यह क्लास हमारे Facebook page E learning with Durgesh पर लाइव चल रहा है, यूट्यूब पर E-Learning With Durgesh पर निःशुल्क लाइव चल रहा है, क्योंकि आज एक गेस्ट फैकल्टी के तौर पर मैं यहाँ पे निःशुल्क पढ़ा रहा हूँ। और अगर ऑनलाइन क्लास या नोट संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर आप जानकारी ले सकते हैं। E-Learning With Durgesh का ऑफिस का नंबर, ये jaunpur जनपद से चलती है। मेरी क्लासेज आपको निःशुल्क मिलती हैं, आगे भी मिलती रहेंगी। उत्तर क्या होगा? द साइंस ऑफ भरतनाट्यम। सभी लोग बताइए, सरोजा वैद्यनाथम इसका सही जवाब है। डी इसका राइट आंसर है। जी हाँ दोस्तों, डी इसका सही जवाब है, डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ, देख लेते हैं। द व्हाइट कैसल किसकी रचना है? सभी साथी बताइए, द व्हाइट कैसल किसकी रचना है?
सभी साथी फटाफट बताएं, तुर्की लेखक हैं, तुर्की लेखक हैं, सभी साथी बताइए। सभी साथी फटाफट कमेंट करें, गलत या सही आप सभी जवाब दें। अगर परीक्षा में होते तो कौन सा विकल्प लगाते? समझ लीजिए परीक्षा में बैठे हैं, ये बाहर नहीं है, परीक्षा हॉल में बैठे हैं आप, यही समझ के जवाब देना है आपको। ओरहन पामुक इसका राइट आंसर होगा। कल हमने पढ़ाया हुआ था इस टॉपिक को, अगर आप नहीं बता पा रहे हैं तो भैया मेरा पढ़ाना बेकार है। अगला प्रश्न आपके सामने है, सचिन तेंदुलकर ने कौन सी लिखी थी, कौन सी कृति सचिन तेंदुलकर की है? तो जो साथी लाइव देख रहे हैं वे कमेंट करके जरूर बताएंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके जवाब देंगे। बताइए सभी साथियों, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। Playing it my way, train to Pakistan किसकी रचना है? Train to Pakistan. India of my dream किसकी रचना है? अनटोल्ड स्टोरी किसकी रचना है? लेकिन इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो प्लेइंग it my वे इसका सही जवाब होगा। जी हाँ दोस्तों, इस प्रश्न का सही जवाब होगा। ट्रेन टू पाकिस्तान ये पूछा जाता है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अनटोल्ड स्टोरी किसकी है कमेंट बॉक्स में, India of my dreams comment box में दीजिएगा। अगर आपने कल क्लास पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, नहीं पढ़ी है तो भैया इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो खत्म होने के बाद हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। सचिन तेंदुलकर आत्मकथा क्या है बताइए? सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा क्या है? नंबर्स टू डाई किसकी है? वंस अपॉन ए टाइम किसकी रचना है? व्हाट इज द रिमेम्बर्ड किसकी रचना है? Playing it my way is right answer, इसका बी राइट आंसर है, बी इसका सही जवाब है। सरकारी नौकरी करना है तो भैया पढ़ना पड़ेगा। सही जवाब ट्रेन टू पाकिस्तान खुशवंत सिंह सही जवाब है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। एक रचना है आपकी a thing of beauty is enjoy for ever, इस पंक्ति की रचना कौन है? कल हमने पढ़ाया हुआ था, 1818 में प्रकाशित हुई थी, काफी महत्वपूर्ण चर्चित है। जॉन किट्स की जो राइट आंसर इसका जॉन किट्स की रचना है। जी हाँ दोस्तों, जॉन किट्स का है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है no full stop in India, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। डेली क्लास के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, या टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करेंगे बिना स्पेस के durgeshsir सर्च करके e learning with durgesh पर प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे e learning with durgesh पर लाइव आ जाएंगे। अलार्म लगा के बैठिएगा अगर सिलेक्शन लेना है, सरकारी नौकरी करना है। No full stop in India के लेखक कौन है बताइए सभी लोग फटाफट फटाफट करके, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। No full stop in India, देखिए यह 1992 में आई थी, मार्क टुली की रचना है। जी हाँ दोस्तों, मार्क टुली का राइट आंसर है, 20 का सही जवाब है, मार्क टुली का सही जवाब होगा। हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा सभी साथी, स्क्रीनशॉट कर लें।
मैजिक सीड किसकी रचना है? फटाफट कमेंट करके बताएं। मैजिक सीड्स पुस्तक की रचना कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। मैजिक सीड की रचनाकार कौन है बताइए। जी हाँ, देखिए इस मैजिक सीड के बाद इन्होंने एक और रचना की थी, half a life. Half a life इसका अगला पार्ट है, ये पार्ट वन है और ये इसका पार्ट टू है। तो बताइए कौन है? बी एस नायपाल इसका सही जवाब होगा। जी हाँ साथियों, जी हाँ दोस्तों, वी एस नायपाल इसका सही जवाब होगा। पार्ट फर्स्ट उन्होंने मैजिक सीड से लिखा था, फिर आगे चलकर कुछ दिनों के बाद इसका पार्ट टू लिखा हाफ ए लाइफ के नाम से। दोनों पुस्तक एक ही पार्ट एक पार्ट टू में है, लेकिन उसे बी एस नायपाल ने लिखा था। दोनों के नाम अलग अलग थे, इसलिए प्राय लोग परेशान होते हैं कि ये किसने लिखा था और यह किसने लिखा था। ठीक है, उसके आगे की है, पार्ट टू है ये। ठीक, बी एस नायपाल इसका राइट आंसर है। हम आगे बढ़ रहे हैं। कमला दास की पुस्तक कौन सी है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और जवाब देंगे। कमला दास की पुस्तक कौन सी है? ये क्लास प्रतिदिन निःशुल्क चलेगी लर्निंग विद दुर्गेश पर, अभी विविध चल रही है, फिर करंट अफेयर चलेगी, फिर यहीं पर सामान्य अध्ययन की सीरीज चलेगी। साढ़े नौ बजे अलार्म लगा लीजिए आप सिलेक्शन वाली क्लास के लिए। आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, ऐसा कहीं कर रहे हैं बताइए। देखिए कौन सी पुस्तक कमला दास ने लिखी है? यार एक दो नंबर पक्के है शिक्षक भर्ती में, दो नंबर यहां से फिक्स आपके आने हैं। बताइए कमला दास ने कौन सी पुस्तक लिखी है? टुनाइट दिस सैवेज राइट इसका राइट आंसर होगा। टुनाइट दिस सैवेज राइट इसका सही है। कमला दास ने किसके साथ? प्रीतिश नंदी के साथ मिलकर लिखा था। जी हाँ, प्रीतिश नंदी के साथ। कमला दास प्लस प्रीतिश नंदी ने मिलकर इसको लिखा था। ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर डी इसका सही जवाब होगा। देखिए अतीत राहिमी ने कौन सी किस कौन सी रचना उनकी, तो इसका रचना का जो नाम है वह अर्थ एंड एसी जिसका राइट आंसर होगा। अर्थ एंड एसी जिस प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, थोड़ा तेजी से बता रहे हैं क्योंकि आप लोग संख्या काफी कम है। एक प्रश्न ध्यान से देखिएगा, महात्मा गांधी, देखिए the great soul Mahatma Gandhi and his struggle with India नामक पुस्तक चर्चा में रही, उस पर गुजरात सहित कुछ भारतीय राज्यों पर प्रतिबंध भी लगा दिया गया। उस पुस्तक के लेखक कौन है? क्योंकि यह काफी चर्चित पुस्तक है, इसलिए यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने भी आपसे पूछ दिया। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और जवाब जरूर देंगे। साढ़े नौ बजे अलार्म लगा लीजिए अगर आपको डेली क्लास पढ़नी है तब। देखिए जोसेफ लेलीवेड इसका राइट आंसर होगा, इस प्रश्न का सही जवाब होगा। कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसकी है? कारगिल, कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसकी रचना है? फटाफट कमेंट करिए सभी साथी, फटाफट कमेंट करें। कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसकी रचना है?
Kuldeep Singh is right answer. जी हाँ दोस्तों, 20 प्रश्न का सही जवाब होगा कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह इसका राइट आंसर होगा। कुलदीप सिंह वाले एकदम सही जवाब है, बी वाले राइट आंसर है। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट के रचनाकार कौन है? स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट बताइए सभी लोग। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट किसकी आत्मकथा है? स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट किसकी रचना है, किसकी आत्मकथा है? देखिए कपिल देव की है। किसकी है? कपिल देव की है। Kapil Dev is right answer. Kapil Dev की है straight from the heart, Kapil Dev की एक प्रसिद्ध रचना है। आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। एक काफी महत्वपूर्ण है जो परीक्षा में पूछा जाता है, a better India a better world. जी हाँ, इंस्टाग्राम पे durgeshsir सर्च करके जुड़ सकते हैं, E learning with Durgesh पर जुड़ सकते हैं, और Facebook page e learning with Durgesh, Insta, Twitter, Telegram पे जुड़िएगा learning with Durgesh. A better India better world किसकी रचना है? A better India better world, N R Narayan Murthy इसका सही जवाब है। N R Narayan Murthy, a better India better world इनकी प्रमुख रचना है। सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी रचना है? ये हमने कल पढ़ाया था। उम्मीद करते हैं किसी का जवाब नहीं होगा, रिवीजन भी होगा और सिलेक्शन के लिए रिवीजन बहुत ही जरूरी है। माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी आत्मकथा है? बताइए कमेंट करके। Mamata Banerjee is a right answer. Mamata Banerjee सही जवाब है, ममता बनर्जी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, question and answer, question and answer किसकी रचना है? कमेंट करके जवाब दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन एंड आंसर किस पुस्त-, इस पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे। क्वेश्चन एंड आंसर पुस्तक के लेखक कौन है? यार कमेंट करिए, गलत या सही जवाब दीजिए, मत लाइक करिए, मत शेयर करिए, लेकिन जवाब तो दे सकते हैं। सिलेक्शन लेना है मालिक आप लोग को। नए सब्सक्राइबर जो भी जुड़ रहे हैं, नए स्टूडेंट जो भी आ रहे हैं, पहले लाल बटन को काला करके घंटा दबा दें। चलिए, विकास स्वरूप इसका राइट आंसर होगा। जी हाँ दोस्तों, विकास स्वरूप इसका सही जवाब होगा। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो और दास कैपिटल के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। जो साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो और दास कैपिटल के लेखक कौन है, सभी साथी फटाफट बताएं। जो लोग सरकारी शिक्षक बनना चाह रहे हैं वे सभी जवाब दें, क्योंकि विविध के महत्वपूर्ण दो अंकों के प्रश्न के सीरीज यहां से आते हैं और आप विविध की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो भैया आपको ऐसे प्रश्न का तो जवाब देना पड़ेगा।
बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। कार्ल मार्क्स यार इसी से पकड़ से दास कैपिटल किसकी है? कार्ल मार्क्स की है। इसका मतलब कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो भी किसकी होगी? कार्ल मार्क्स की होगी। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो ऐसे प्रश्न का जवाब आसानी से कर लेंगे आप। दास कैपिटल, दास कैपिटल किसकी रचना है? साम्यवादी विचारधारा थी, समाजवादी विचारधारा के जनक माना जाता है दास कैपिटल के रचनाकार को। कौन है दास कैपिटल रचयिता कौन है? भैया कल के क्लास में साढ़े नौ बजे कितने लोग लाइव रहेंगे कमेंट करके बता दीजिएगा। जी हाँ, कार्ल मार्क्स इसका सही जवाब है। कार्ल मार्क्स इसका राइट आंसर होगा। कार्ल मार्क्स इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला है एपीजे अब्दुल कलाम की पुस्तक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जाता है। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइए, भारत के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम की कौन सी रचना है? ठीक है, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए आज का आखिरी प्रश्न है, यहाँ से के साथ मैं आपको बता दूं डेली क्लास के लिए आपको टेलीग्राम पे जुड़ना होगा। durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh पर यहाँ पे क्लास नोट्स पूरी तरह से फ्री आपको मिलेंगी। ठीक, पूरी तरह से फ्री। 9:30 पीएम पर आप लोग लाइव आ जाया करिएगा। अन्य ऑनलाइन क्लास संबंधित कोई अगर आपको जानकारी चाहिए, कोई क्वेरी चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं। क्लास और शिक्षक भर्ती नोट संबंधित ये क्लासेस jaunpur जनपद से संचालित की जाती हैं और मैं आपको निःशुल्क E-Learning With Durgesh पर उपलब्ध करा रहा हूं ताकि आप भी सरकारी शिक्षक बन सके। आपके मन में कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं। The wings of fire and ignited minds इसका सही जवाब होगा, इसलिए यहाँ पर आप लोग इस प्रश्न का जवाब जिन्होंने नहीं दिया वो ध्यान दे लें, इसका सही जवाब होगा। इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, साढ़े नौ बजे आइएगा और आप लोग को सिलेक्शन वाली क्लास पढ़िएगा। आप सबके आशीर्वाद से मेरा तो चयन हो गया, इसलिए मैं आपको निःशुल्क पढ़ा रहा हूं। मैं चाहता हूं कि आप भी निःशुल्क पढ़कर देश हित में, राष्ट्र हित में शिक्षा लेते हुए उन गरीब परिवार के नौनिहालों को बेहतर तरीके से शिक्षा दे। और हमारा उद्देश्य ही है आप भी अपना बेहतर दे, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। मेरी शुभकामना सबके साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद। jaunpur जनपद से team E-Learning With Durgesh की तरफ से आज मैं गेस्ट फैकल्टी तौर पर निःशुल्क क्लास लेकर आपके बीच प्रतिदिन साढ़े नौ बजे आता हूं। अन्य सभी क्लास की टाइमिंग है जो आपको मिलती रहेंगी। CTET, UPTET, SUPERTET, KBS, DSSB, UPTET के अन्य सभी भर्ती परीक्षाओं के साथ मैं आपके बीच लाइव रहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। चलिए वीडियो को शेयर करते रहिएगा, अपने साथी मित्रों तक बताते रहिएगा। कल हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे जहां से आपकी परीक्षा में दो नंबर के आते हैं। इसलिए आप सभी को आपके आने वाले त्यौहार के ढेरों और अग्रिम शुभकामनाएं, और ईश्वर करे आपके घर खुशी के दीप चले और आप भी भविष्य में एक, आ, अपने मेहनत और अपने लगन के बदौलत अपने परिवार, अपने गांव में, अपने समाज में एक ऐसी लौ जलाएं ताकि आप अपने आप में एक उदाहरण बन सके। मेरी शुभकामना सबके साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रकाश का पर्व आपको मुबारक हो, बधाई हो। मेरी शुभकामना सबके साथ है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, लोगों तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है। पीडीएफ आपको जल्द उपलब्ध हो जाएगी। फ्री durgeshsir सर्च करके e learning with Durgesh, Facebook page, Instagram, Twitter, YouTube, e learning with Durgesh मेरी व्यक्तिगत आईडी है, आप लोग उसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बेसिक लर्निंग विद दुर्गेश जो मैंने गरीब बच्चों के लिए बनाया हुआ है, उस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा। नहीं तो मैं दूसरे के चैनल में पढ़ा रहा हूं, मेरा चैनल दूसरा है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Bye bye.